Hello friends, welcome to Step Up IAS and आज हम लोग एम सी क्यूज़ डिस्कस करेंगे। Uh, जो वीडियोस हमारे थे नाइन से ट्वेल्थ अगस्त तक के, उसी पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं सारे। तो आई होप आप लोगों ने उस वीडियोस को देखा है, डिस्कशन हम लोगों ने किया है डिटेल में। तो जो भी आज क्वेश्चंस हमारे सामने आएँगे, we will be able to answer of these questions. और अगर हमें समझ में ना आए तो उसका एक ही मतलब है कि हमें वापस जाना है और उन वीडियोज़ को दोबारा से एक बार देख लेना है, क्योंकि अगर हम दो से तीन दिन के बाद क्वेश्चंस नहीं कर पा रहे हैं तो it is impossible to remember till 2018 prelims, right. तो हमारा पूरा फोकस इस बार 2018 के प्रीलिम्स एग्जाम पर है। हालाँकि आप लोग मेंस की पूरी तैयारी कर रहे होंगे 2018 के, बट प्रीलिम्स भी अभी थोड़ा सा क्रिटिकल होता जा रहा है दिन ब दिन। तो इसलिए मेरी पूरी कोशिश है कि इस बार आने वाले कैसे भी सवाल, चाहे वो करंट हो या ट्रेडिशनल हो, रुके ना। तो अभी आज देखते हैं, एक नया इनिशिएटिव है ये। मैं चाहती हूँ कि जो पहले क्वेश्चंस नहीं दिए हैं मैंने, उसको मैं धीरे धीरे कवर कर रही हूँ यहाँ पे, because questions is very important definitely. So देखते हैं पहला question, what are measles and rubella disease. हमने इसको डिस्कस किया है, आपको याद भी आ गया होगा। तो first statement is measles and rubella are highly contagious viral disease that are spread by contact with the infected person through coughing and sneezing. Okay, second statement is infection with measles is followed by high fever, rash spread over the body and red watery eyes. Measles weakens the immune system of the body and hence infection with measles often leads to serious complications include blindness, encephalitis, severe diarrhea and respiratory infections such as pneumonia. तो ये तीन स्टेटमेंट हमारे सामने हैं, हमने उस दिन डिस्कस किया है वीडियोस में। मुझे तो याद आ गया कि क्या-क्या इसके सही आंसर हो सकते हैं। आई होप आप लोगों को भी आ गया होगा। तो the right answer is all of them, right. सारे ही स्टेटमेंट इसमें बिल्कुल करेक्ट हैं। मीजल्स रुबेला जो है वो एकदम वायरल डिजीज़ ही है और ये इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आने से फैलता है, यानी कि ये आई मीन फैलता है, ये फैलने वाला डिजीज़ है। दूसरी चीज़, इसमें हाई फीवर वगैरह होता है, आईज़ जो है वो वाटरी आईज़ हो जाती हैं। और इम्पॉर्टेंट इसमें यह है, मैंने उस दिन भी बोला था कि इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है मीज़ल्स में, इसको ध्यान में रखिएगा, इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है और ये सारी बीमारियां और आगे चल के हो जाती हैं। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसको हमने किया, आप आई होप आपको क्लियर हुआ होगा ये। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Consider the following statement regarding the banking regulation amendment bill. तो 2017 आपको याद होगा, हम लोगों ने उस दिन देखा था इसको। तो पहला स्टेटमेंट तो ये है कि it empowers by SEBI, SEBI इसको एम्पावर करती है। दूसरा स्टेटमेंट है कि the state government may authorise RBI to issue directions to the bank for initiating proceedings in the case of default in the loan payment. पहला तो क्या ये सही है कि सेबी इसको एम्पावर करती है? दूसरा जो आरबीआई है उसको स्टेट गवर्नमेंट ये अथोराइज कर रही है कि हाँ आप डायरेक्शंस वगैरह बैंक को इशू करो। तो काफ़ी कॉमन सा क्वेश्चन है ये, आपने गेस कर लिया होगा इसको। तो इसका जो आंसर है वो है neither one nor two. I आपको इसका रीज़न तो पता होगा, बट डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। अभी हाल ही में राज्यसभा ने इस बिल को पास किया है, ठीक है, जैसा हम लोगों ने डिस्कस किया था उस दिन। और ये जो बिल है वो आरबीआई को एम्पावर कर रहा है डायरेक्ट, सेबी वगैरह इसमें कहीं से भी इंक्लूड नहीं है। तो आरबीआई को इन्वॉल्व है, आरबीआई पूरी तरीके से इन्वॉल्व है बैंक को डायरेक्शन देने के लिए, इंस्ट्रक्शन देने के लिए। और इसका जो मुख्य उद्देश्य है मैं आपको बता दूँ, वो स्ट्रेस्ड एसेट्स को कम करना है। हम लोगों ने उस दिन देखा था कि जो डिफ़ॉल्टर्स होते हैं, डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं, बैंक का पैसा वापस नहीं करते हैं, उसको कर्व करना है इस पूरे रेगुलेशन का उद्देश्य। और इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो एम्पावर कर रही है आरबीआई को। काफ़ी कॉमन सेंस लगाने वाली बात थी। स्टेट गवर्नमेंट के पास अब इतनी अथॉरिटी नहीं है कि वो आरबीआई को एम्पावर करेगी, तो सेंट्रल गवर्नमेंट इन्वॉल्व है इसमें, तो ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और maybe this time UPSC can ask. की तरफ बढ़ते हैं, which is consider the following statement regarding Chhaupadi. हम लोगों ने देखा था उस दिन कि चौपड़ी क्या है। तो पहला स्टेटमेंट है Chhaupadi is a social tradition tradition related menstrual taboo for Hindu women which prohibits them from participating in normal families activities during menstruation period and as well as they are considering impure. Impure वो कंसीडर होती हैं। और this is the social tradition of Nepal. तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, आपको याद भी आ गया होगा इसका answer. The both of the statement is correct, दोनों स्टेटमेंट सही है। चौपड़ी जो है वो uh, एक सोशल कल्चरल इवेंट है, ये मेंस्ट्रुअल टैबो है एक, आप कह सकते हैं uh, जो चला आ रहा है वर्षों से, पीढ़ियों दर पीढ़ियों में बढ़ता जा रहा है। इसमें इस पर हम लोगों ने न्यूज़ देखा था किस तरीके से नेपाल गवर्नमेंट अभी जो एक, एक बिल ला रही है, अमेंडमेंट बिल ला रही है इन चीज़ों को ख़त्म करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है नेपाल गवर्नमेंट का, और ये नेपाल के रीजन में ऐसा, ऐसी मान्यता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which is what is the name of new crop insurance scheme approved by the union cabinet. तो कौन कौन सा है भाई? महात्मा गांधी फसल बीमा योजना, अटल फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना एंड दीनदयाल उपाध्याय फसल बीमा योजना। तो एक जो न्यू क्रॉप इंश्योरेंस के लिए है वो कौन सा है, तो आपको पता ही होगा इसके बारे में। इसका जो रियल आंसर है वो क्या है, सी, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। और इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि जो यूनियन गवर्नमेंट है इसमें क्रॉप इंश्योरेंस देती है, जैसे कि खरीफ हो गया, रबी फसल हो गया, जहाँ पे लगता है कि जैसे बाढ़ होने आने से या फिर सूखा पड़ जाने से फसल ख़राब हो जाएगी, तो जो जो फार्मर्स हैं वो अपने फसल का इंश्योरेंस करवा सकते हैं। और इसमें क्या है तो उनको बहुत कम प्रीमियम देना पड़ता है, बहुत कम पैसे देने होते हैं, सरकार पूरी तरीके से ध्यान रखती है और इस पर कुछ एक्स्ट्रा पैसे दिए जा रहे हैं, इसमें प्रीमियम वगैरह को बढ़ा, इंटरेस्ट वगैरह एक्स्ट्रा दिया जा रहा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ध्यान में रखिएगा इसको।
अ, अगला क्वेश्चन देखते हैं, which is, uh, the government established small farmers agri business consortium S F A C as the society in 1994 to facilitate agribusiness venture and private investment through capital venture, uh, assistance scheme. So consider the following statement regarding, regarding this scheme. हम लोगों ने बहुत डिटेल में देखा था ये जो SFAC scheme है इसको। तो पहला स्टेटमेंट है कि helping formation and growth of farmer producers organ small agri business through the farmer producer companies. तो प्रोड्यूसर कंपनीज के द्वारा इनको हेल्प किया जाएगा, अ, जिस भी तरीके का हेल्प है। एंड दूसरा स्टेटमेंट इसमें है कि improving availabilities of working capital and development of business activities of F P O and F P Cs through the equity grant credit guarantee fund scheme. तो किस तरीके से फाइनेंशियल असिस्टेंट दिया जा रहा है, अ, फार्मर्स को, और implementation of national agriculture market e NAM electronic trading platform. तो इसका ये उद्देश्य है, ऐसा है कि नहीं है, ये सारी जो बातें इसमें लिखी हुई तीनों स्टेटमेंट ये करेक्ट है या फिर इनकरेक्ट है। तो definitely you will guess the right answer. इसका जो स्टेटमेंट है वो सारे ही सही हैं, जितनी बातें उसमें लिखी गई हैं वो सब सही हैं। तो दोबारा से एक बार वीडियोस देखिएगा अगर आपको ध्यान नहीं आ रहा है कि क्या था ये small farmer agri business consortium, तो उस वीडियो में आपको मिल जाएगा इसके बारे में। अ, अगला क्वेश्चन देखिए, consider the following statement about the Ayush 82 which was recently in news. बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, क्योंकि अगर 2017 में नहीं पूछा गया है तो 2018 में पूछने की संभावना बढ़ गई है। तो it has developed by the central council research of in Ayurvedic sciences. क्या इसने इसको डेवलप किया है या डीआरडीओ ने डेवलप किया है, किसने डेवलप किया है आपको पता होना चाहिए। दूसरा स्टेटमेंट है कि the drug is very effective for treatment of malaria. तो क्या मलेरिया के लिए इफेक्टिव है ये ड्रग? तो, अ, सोचिए थोड़ा सा क्या इसका आंसर होना चाहिए। तो the right answer is option A. तो क्या था ऑप्शन ए? ओनली वन, कि हाँ इसको डीआरडीओ ने डेफिनेटली नहीं किया है, अ, डेवलप। आपने जैसे आपने सोचा होगा यहाँ डीआरडीओ कैसे डेवलप कर सकती है, तो इसको central council of research in Ayurvedic science ने ही डेवलप किया है, सीसीआरएसी ने डेवलप किया है। लेकिन स्टेटमेंट बी जो है, जो सेकेंड स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, यानी मलेरिया के लिए ये नहीं है। तो you should know कि किस चीज़ के लिए है ये जो, अ, आयुष 82 है, ये डायबिटीज़ के लिए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ होगा कि C, C C R A C has, uh, an apex organisation for research in Ayurveda. ये एक बहुत अच्छा इंस्टीट्यूशन है जो इस पे, uh, रिसर्च करती है। uh, ये मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर में आती है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, uh, स्टेटमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर में आते हैं। Ayush stands for Ayurveda, yoga, uh, naturopathy, Unani and Siddha and homeopathy. ठीक है, तो ये वाली मिनिस्ट्री है, आपके को कंफ्यूज करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ, uh, हेल्थ वेलफेयर भी डाल सकते हैं, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर आता है ये सी सी आर ए सी। दूसरा वाला जो स्टेटमेंट है उसका सही आंसर डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ के लिए ये 82 है और मलेरिया के लिए आयुष 64 है जो मलेरिया के लिए बनाया गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement about article 35 A which was recently in news. और बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है, एकदम 2-3 दिन लगातार इस पे चीज़ें आई हैं हमारे सामने। तो पहला स्टेटमेंट तो ये है कि, अ, the constitutional validity of article 35 A which prohibits a non J and K residents from buying property in the state and insurance job reservation for J and K residents. क्या ऐसा है कि हाँ ये जे एंड के जम्मू एंड कश्मीर के लोगों के लिए है और, उम, वहाँ पे प्रॉपर्टी खरीदना या, अ, जो मतलब वहाँ पे जॉब वगैरह लेना दूसरों को, अ, प्रोहिबिट किया गया है, मना किया गया है। दूसरा स्टेटमेंट है the law also regulate migrants to the state. तो भाई दोनों स्टेटमेंट कौन सा सही है कौन सा गलत है हमने डिस्कस किया था, दोनों ही स्टेटमेंट इसमें सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अ, consider the following statement about Maratha march which was recently in news. Maratha march हमने देखा था क्या है, तो पहला स्टेटमेंट तो इसमें यह है कि demand quota in government job only, क्या सिर्फ गवर्नमेंट जॉब में ये लोग कोटा डिमांड कर रहे हैं, ऐसा कुछ है भी कि नहीं है। दूसरा, the, the benefits of concessions in fees to, uh, 605 vocational courses earlier applicable only to the, uh, other backward classes will now be extended to the student from the Maratha community. तो क्या ये दोनों डिमांड इसमें है कि नहीं है? तो इसका सही आंसर देखिए क्या है, सिर्फ बी स्टेटमेंट सही है, यानी कि पहला वाला स्टेटमेंट गलत है। इसमें जो डिमांड की जा रही है कोटे की, ये गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन दोनों के लिए की जा रही है। ठीक है, तो, अ, फ्रेंड्स आज हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया है, इसको और आगे जो भी, अ, कुछ स्लाइड्स हैं उसके भी मैं डिस्कस करूंगी और आगे जो भी न्यूज़ आएंगे एनालिसिस वाले उसमें सब में क्वेश्चंस डालेंगे, पूरी कोशिश करूंगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, प्रमोट कीजिए, तभी हमें, अ, एक मोटिवेशन मिलेगा इस पे काम करने के लिए। और, अ, जैसा मैंने कहा है आप सजेशन ज़रूर दे सकते हैं। अ, कभी-कभी कुछ दिक्कतें आ जाती हैं, टेक्निकल फॉल्ट हो जाता है, इसकी वजह से थोड़ी बहुत दिक्कतें आती हैं, but I will try my best to improve this analysis day by day. So thank you very much friends, thanks a lot, keep studying.